दोस्तों, आजकल टेक्नोलॉजी का ज़माना है, मोबाइल्स का ज़माना है, स्मार्टफोन्स का ज़माना है और ऐसे में दोस्तों हमें कुछ भी करना होता है तो हम फटाक से प्ले स्टोर पर जाते हैं और एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हैं। हमें फ़ोटो एडिटिंग करनी हो, शॉपिंग करनी हो, कोई भी फ़ोटो क्लिक करना हो, उसके लिए कोई एप्लीकेशन चाहिए, कोई गेम खेलना है, सभी चीज़ों के लिए दोस्तों हम लोग फटाक से जाकर कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ, कोई भी Android एप्लीकेशन जो भी आपको प्ले स्टोर पर मिलती है उनको क्रिएट करने के लिए हमें टेक्निकल नॉलेज की जरूरत पड़ती है, यानी कि कोडिंग सीखने की जरूरत पड़ती है। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे आप बिना कोडिंग की नॉलेज के, बिना टेक्निकल स्किल्स के एक Android एप्लीकेशन इजीली क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आपको ये वीडियो मेरा एंड तक देखना है, जिसमें मैं आज आपको इसी बारे में बताऊंगा कैसे हम Android एप्लीकेशन वो भी फाइव मिनट के अंदर क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं आज की इस वीडियो को। Let's get started. सो दोस्तों खुद की एप्लीकेशन क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको जाना है गूगल पर और यहाँ पर दोस्तों जाकर आपको टाइप कर देना है movie roller dot com. So दोस्तों जैसे आप इस वेबसाइट को ओपन करेंगे आपको यहाँ पर ट्राई इट फॉर फ्री पर क्लिक कर देना है। देन ईमेल आईडी लॉगिन करनी है। यदि आपने इस पर कोई अकाउंट क्रिएट नहीं कर रखा है तो आप अपनी गूगल की आईडी को डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हो। उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर साइन इन विद गूगल पर क्लिक करना है और जो भी आपकी जीमेल की आईडी पहले से ब्राउजर में लॉगिन होगी उसे सिलेक्ट कर लेना है और देन आप यहाँ पर लॉगिन कर लीजिएगा। आफ्टर लॉगिन दोस्तों यहाँ पर आपका प्रोफाइल ओपन हो जाएगा और यहाँ आपको लेफ्ट साइड में लिखा हुआ दिखेगा क्रिएट न्यू ऐप, आपको बस इस पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपने ऐप का नाम टाइप करना है, जो भी नाम आप अपनी एप्लीकेशन को देना चाहते हैं वो आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए। देन दोस्तों आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपने ऐप को डिजाइन करना है, तो यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे, जैसे आपका ऐप किस टाइप का है सबसे पहले आप वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके नीचे आपको थीम्स मिलेंगे, आप कोई भी थीम ले लीजिए, जो भी थीम आपको अपने ऐप के ऊपर अप्लाई करनी है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद कंटिन्यू विद सिलेक्ट टेम्पलेट पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों मैं सबसे पहले हमारा जो ऐप है वो फोटो से रिलेटेड है, तो मैं यहाँ पर ऑल टेम्पलेट्स ही अभी फिलहाल के लिए शो कर लेता हूँ और इसमें से ये वाली एप्लीकेशन यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। अपनी टेम्पलेट चूज करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे क्लिक कर देना है, देन आपका नेक्स्ट स्टेप स्टार्ट हो जाएगा। सो दोस्तों आप लोग देख सकते हो यहाँ पर लिखा आ गया है ऐप जनरेशन कंप्लीट सक्सेसफुली। जैसे दोस्तों आप लोगों की एप्लीकेशन रेडी हो जाती है आपको यहाँ पर गो टू कंट्रोल पैनल पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपका कंट्रोल पैनल ओपन हो जाएगा, जहां पर आप अपनी एप्लीकेशन को एडिट कर सकते हो, इसमें कोई भी नई चीज ऐड करनी है वो कर सकते हो, मतलब एप्लीकेशन में जो भी चेंजेस आपको करने हैं वो आप कंट्रोल पैनल के थ्रू कर सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हो मैंने अपने एप्लीकेशन में सारे स्टेप अच्छे से कंप्लीट कर लिए, लेकिन एक स्टेप रह गया ऐड कंटेंट का। तो यहाँ पर मुझे अपनी एप्लीकेशन में कुछ और कंटेंट भी ऐड करना है, उसके लिए मैं यहाँ पर क्लिक कर दूंगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पर कई सारे ऑप्शन नजर आएंगे जिनमें से आप कुछ भी सिलेक्ट करके अपनी एप्लीकेशन के अंदर उसे ऐड कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस का या फिर कॉल नाउ का एक बटन ऐड कर देता हूँ। तो इसके लिए मैं ऐड टू ऐप पर क्लिक करूंगा। देन दोस्तों अब मैं यहाँ पर टाइप करूंगा अपना मोबाइल नंबर जो भी मुझे यहाँ पर शो कराना है। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देंगे और जो भी हमने ऐड किया है वो यहाँ पर हमारी एप्लीकेशन के अंदर सेव हो जाएगा। कुछ और आपको ऐड करना है तो आप फिर से ऐड मॉड्यूल पर क्लिक करोगे और देन आपको कोई दूसरी चीज जो भी ऐड करनी है आप वहां पर क्लिक करके आ, किसी और चीज को भी अपने एप्लीकेशन के अंदर ऐड कर सकते हो। सो सेकंड में दोस्तों यहाँ पर इंस्टाग्राम का ऐप ऐड कर देता हूँ।
सो यहाँ लिख देते हैं फॉलो मी, देन अपनी इंस्टाग्राम की आईडी और उसके बाद सेव पर क्लिक कर देंगे। सो, दोस्तों मैंने यहाँ पर दो बटन ऐड कर दिए हैं, call now and follow me. यदि दोस्तों आप इनमें से किसी बटन का लोगो चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। देन दोस्तों आप यहाँ पर आ, क्लिक कर दीजिए नीचे और अपना कोई भी लोगो जो आपको लेना है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं इंस्टाग्राम का लोगो यहाँ पर लगा देता हूँ, ये वाला लोगो मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। सो, इस तरह से दोस्तों आप यहाँ पर अपने बटन्स का लोगो भी चेंज कर सकते हो और लोगो चेंज करने के बाद आपको सेव पर क्लिक कर देना है, इससे आपका लोगो भी सेव हो जाएगा। सो नाउ दोस्तों यदि आप अपने ऐप का लोगो भी चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर चेंज पर क्लिक कर दीजिए और अपने पीसी से जो भी आपने लोगो क्रिएट किया अपना वो लोगो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद ओपन कर दीजिए। ओपन करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर डन पे क्लिक कर दीजिए, उसके बाद आपका लोगो जो है वो अपडेट हो जाएगा और इससे आपके ऐप का लोगो भी चेंज हो जाएगा। सो, सारी चीजें कंप्लीट होने के बाद दोस्तों हम यहाँ पर डैशबोर्ड पर क्लिक कर देंगे। देन दोस्तों आप जैसा कि देख सकते हो मैंने यहाँ पर सारे स्टेप्स कंप्लीट कर लिए। अभी हम यहाँ पर जनरेट ऐप पर क्लिक कर देंगे। देन दोस्तों हमें यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर टाइप करना है, अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी है, देन आपको यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देना है। सो, जैसे दोस्तों आप यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालकर सेव करते हैं आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे। यहाँ पर आप एपीके एप्लीकेशन को सेव कर दीजिए और आपकी एप्लीकेशन यहाँ पर जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगी। दोस्तों इसमें थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि ये वेबसाइट वाले अपनी तरफ से एप्लीकेशन को प्रोसेस करते हैं तो थोड़ा टाइम ले लेते हैं। देन आपकी एप्लीकेशन जैसी कंप्लीट हो जाएगी, यहाँ पर आपको डाउनलोड का बटन मिल जाएगा या फिर ये लोग आपको अपनी ईमेल आईडी पर ही आपके इसे सेंड कर देंगे और वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। सो दोस्तों जैसे ही आपका ऐप यहाँ पर जनरेट हो जाएगा आपको मैनेज योर ऐप पर क्लिक करना है और उसके बाद आप यहाँ से अपना ऐप डाउनलोड कर सकते हो और उसको अपने फोन में इंस्टॉल कर सकते हो और किसी भी अपने फ्रेंड को भी सेंड कर सकते हो, वो भी अपने फोन में इसको आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। सो दोस्तों इस तरह से आप चाहें तो किसी भी फ्रेंड के लिए, किसी कंपनी के लिए या फिर किसी व्यक्ति के लिए आप इस तरह से एक ऐप क्रिएट कर सकते हो बिना कोडिंग सीखे। तो दोस्तों इतने अच्छे ज्ञान के लिए एक लाइक तो बनता है और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। सो दोस्तों जल्दी से जाइए और अपना ऐप क्रिएट कर लीजिए और साथ में अपने दोस्तों को इंप्रेस भी कर लीजिए। और यदि आपको ऐप बनाने में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हो, मैं आपको रिप्लाई जरूर दूंगा। साथ ही साथ दोस्तों आप अच्छे अच्छे ऐप क्रिएट करके काफी सारा पैसा भी अर्न कर सकते हैं क्योंकि ये स्किल काफी बड़ी स्किल होती है, ऐप बनाना हर किसी को नहीं आता और यहाँ पर मैंने आपको बहुत ही आसान तरीके से बता दिया है कैसे हम ऐप क्रिएट कर सकते हैं। सो आई होप दोस्तों आप सभी ने वीडियो काफी ज्यादा एंजॉय किया होगा। वीडियो दोस्तों आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर कर लेना, साथ ही साथ चैनल को लेना सब्सक्राइब। मिलेंगे दोस्तों अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए till then and see you again.